नमस्कार दोस्तों, प्रेक्टिस वाला यूटूब चनल में आप लोगों का स्वागत हैं, दोस्तों आज हम लोग रेलबे गुरूप D, 15 सितंबर 2022, 3rd सिप्ट का ओल सवाल हम लोग इस वीडियो में देखेंगे, बिल्कुल दोस्तों आप सही सुनें, 15 सितंबर 2022, 3rd सिप्ट का ओल सवाल हम लोग इस वीडियो में देखेंगे, तो आप वीडियो को पूरा देखिए, आपके लिए एक-एक सवाल इंपोटेंट हैं, आपके एकजाम में इस वीडियो से स्वाल देखने को मिलेगा, तो आप एक-एक सवाल का इंपोटेंट समझें, और अच्छे से तय प्यारी कीजिए ओके दोस्तों चलिए हम लोग डाइडेक्ट कोशन देख लेते हैं नेक्स्ट कोशन कह रहा है कि एक लंबी धरवाई परिनालिका द्वारा उत्पन चुम्बक के छेतर डैस होगा तो आपको परिनालिका के अंदर एक समान होगा कैसा होगा दोस्तों तो आप आदपो में जल के परिवहन में वास्पो उत्सरजन की क्या भूमिका होती हैं तो आपको यह पानी के विशरन को बढ़ावा देता हैं क्या भूमिका होती हैं दोस्तों तो यह पानी के विशरन को बढ़ावा देता हैं ऑप्सन दूजु हैं बिल्कुल सही उतर हो जाएगा चलिए next question देख लेते हैं नेक्स्ट question कह रहा है कि प्रिज्म के माध्यम से स्वित परकास के गुजरने पर इसका 1 भी छैपन होता है इसका बिचलन कोण डैस होगा तो इसका बिचलन कोण जो है आपको तरंग दैद के बेउद करमानुपाती होगा इसका बिचलन कोण कैसा होगा दोस्तों तो आपको तरंग दैद के बेउद करमानुपाती होगा अपसंदू जो है बिलकुल सही उतर हो जाएगा ओके चलिए next question देख लेते हैं दोस्तो मैं उमेद करता हूँ कि question आपको अच्छे से समझ में आ रहा है दोस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिये और comment करके बताए कि वीडियो आपको कैसे लगी दोस्तो अभी तक आप इस चनल को subscribe नहीं किये हैं तो please इस चनल को subscribe कर लेजिये और बिल आइकन को भी प्रेस कर दीजिये ओके चलिए next question देख लेते हैं next question कह रहा है कि औप्षिष्ट उतपादों को पादब कोसिका के अंधर कहाँ संचित किया जाता है तो आपको रस धानियों में संचित किया जाता है option दूज jours हैं बिलकुल सही उतर हो जाएगा ओके चलिए next question देख लेते हैं नेक्स्ट कोश्चन कह रहा है कि अजयव निमने कर्णिये का क्या तात्पर है तो वे पदार्थ जो जैविक पर किरियाओं द्वारा भी घटित नहीं होते हैं वे अजयव निमने कर्णिये कहलाते हैं अप्सन दूज है बिल्कुल सही उतर हो जाएगा चले नेक्स्ट कोश्चन देख लेते हैं नेक्स्ट कोश्चन कह रहा है कि इनमे से कौन सा ततो प्राकिर्तिक में सबसे अधिक धात्विक होता है तो आपको सीजियम होता है कौन सा ततो होता है दोस्तों तो आपको सीजियम होता है अप्सन चार जो है बिल्कुल सही उतर हो ज NO3 अभिकिरिया करके 2KNO3 पलस PBL2 बनाता है यह desse का उधारन है तो यह जो है आपको 2KNO3 पलस PBL2 बनाता है यह डैस का उधारन है yo चलिए next question देख लेते हैं, next question कह रहा है कि इन में से कौन सा पसू भारतिय रिजर्बाइंग के परतिक चिन पर मौजूद हैं, तो आपको बाग हैं, कौन सा पसू हैं दोस्तों, तो आपको बाग हैं, option 3 जो हैं, बिल्कुल सही उतर हो जाएगा, चलिए next question देख लेते हैं, next question कह रहा है कि जब ethanol एक अमलिय माध्यम में potassium dichromate के साथ अभिकिरिया करता हैं, तो कौन सा परमुख उत्पाद प्राप्त होता हैं, तो आपको एथनोईक अमल प्राप्त होता हैं, कौन सा परमुख उत्पाद प्राप्त होता हैं, तो आपको एथन नोईक अमल प्राप्त होता हैं अप्शन एक जो हैं बिल्कुल सही उतर हो जाएगा ओके चले नेक्स्ट कोशन देख लेते हैं नेक्स्ट कोशन कह रहा है कि भारतिय इतिहास में सन 1756 में घटित हुई काल कोठरी की घटना कहां हुई थी तो आपको कलकत्ता में हुई थी तो देख लेते हैं नेक्स्ट कोशन कह रहा है कि बिदेशो और अंत्राश्टे संगटनों से प्राप्त नगद अनुदान सहायता डैस का एक हिसा है तो आपको राज़स्व प्राप्ति का एक हिसा है मैं यह कोश्चन फिसर रिपिट कर दे रहा हूँ कोश्चन कह रहा है कि बीद्यसो और अंतराष्टि संगटनों से प्राप्त नगद अनुदान सहायता डैस का एक हिसा है तो आपको राजस्व प्राप्ती का एक हिसा है अपसन दू जो है बिलकुल सही उतर हो जाएगा ओके चले नेक्स्ट कोश्चन देख लेते हैं नेक्स्ट कोश्चन कह रहा है कि बीदूत मोटर एक ऐसा उपकरण है जो डैस परिवर्तित करता है तब बीदूत मोटर एक ऐसा उपकरण है जो बीदूत उर्जा को यांतरिक उर्जा में परिवर्तित करता है आपसन तीन जो है बिलकुल सही उतर हो जाएगा ओके चलि नेक्स्ट कोश्चन देख लेते हैं नेक्स्ट कोश्चन कह रहा है कि सन 1970 के दसक में चीप को अंदोलन सुरू करने वाली महिलाएं निम्ण में से किसकी रक्षा करना चाहती थी तो आपको एक अक्षा संसाधन की रक्षा करना चाहती थी किसकी रक्षा करना चाहती थी तो एक अक्षय संसाधन की option 2 जो है बिल्कुल सही उतर हो जाएगा ओके चलिए next question देख लेते हैं next question कह रहा है कि P, B, R और I के बीच निम्द में से सही संबंद क्या होगा तो P बराबर I square R होगा निम्द में से सही संबंद क्या होगा तो P बराबर I square R होगा option 3 जो है बिल्कुल सही उतर हो जाएगा ओके चलिए next question देख लेते हैं next question कह रहा है कि परतवे ग्राम पंचायत का परती निधितो कितने सरपंच करते हैं तो आपको एक सरपंच करते हैं परतवे ग्राम पंचायत का परती निधितो कितने सरपंच करते हैं तो आपको एक सरपंच करते हैं option 1 जो है बिल्कुल सही उतर हो जाएगा ओके चलिए next question देख लेते हैं next question कह रहा है कि इन में से किस पंचवर्षय जोजना में गरिबी हटाना और आत्म निर्भरता प्राप्त करना मुख्य उदेश था तो आपको पंचवी पंचवर्षय जोजना का मुख्य उदेश था option 1 जो है बिल्कुल सही उतर हो जाएगा ओके चलिए next question देख लेते हैं next question कह रहा है कि बैगनी हरे नारंगी और पीले रंगों में से किस रंग का अपरतनांग सबसे कम होगा तो आपको नारंगी रंग का अपरतनांग जो है आपको सबसे कम होगा किस रंग का अपरतनांग सबसे कम होगा तो आपको नारंगी रंग खा, अप्सन दू जो है, बिल्कुल सही उतर हो जाएगा, ओके दोस्तों चलिए, नेक्स्ट कोशन देख लेते हैं, नेक्स्ट कोशन कह रहा है, कि बर्स 1976 में, 24 सुवे संबिधान संसोदन के माध्यम से, 10 के तहत संबिधान के भाग 4 में, 10 मुल करत अप्सन चार जो है, बिल्कुल सही उतर हो जाएगा, ओके चलिए, नेक्स्ट कोशन देख लेते हैं, नेक्स्ट कोशन कह रहा है, कि इन में से कौन सी अभिकिरिया, उत्पादों के निर्मान के साथ साथ, उसमा भी मुक्त करती है, तो आपको उसमा छेपी अभिकिरिया करत हैं दोस्तों, तो उसमा छेपी अभिकिरिया, अप्सन तीन जो है, बिल्कुल सही उतर हो जाएगा, ओके चलिए, नेक्स्ट कोशन देख लेते हैं, नेक्स्ट कोशन कह रहा है, कि निमने लिखित में से कौन सी गर्व निरोधक भीधी, अवांचित गर्व धारण और स्टी जो है, बिल्कुल सही उतर हो जाएगा, ओके चलिए, नेक्स्ट कोशन देख लेते हैं, नेक्स्ट कोशन कह रहा है, कि एक आपतित कीरण और तल दरपन के फोकस से होकर गुजरती हैं, तो परावर्तित कीरण डैस होगी, तो इसका परावर्तित कीरण जो है, आपको मुख अक्ष के समनांतर होगी, इसका परावर्तित कीरण कैसा होगी दोस्तों, तो आपको मुख अक्ष के समनांतर होगी, अप्शन तीन जो है, बिल्कुल सही उतर हो जाएगा, ओके चलिए, नेक्स्ट कोशन देख लेते हैं, नेक्स्ट कोशन कह रहा है, कि मंत्री परिसद यान बिल्कुल सही उतर हो जाएगा, ओके चलिए, नेक्स्ट कोशन देख लेते हैं, नेक्स्ट कोशन कह रहा है, कि इन में से कौन से आबंध हाइड्रो कार्बन के कार्बन कार्बन परमाणगों के बिच बनते हैं, तो आपको सह संजोजी आबंध बनते हैं, कौन बनते हैं दो आने वाला पहला ब्यक्ति कीसे माना जाता हैं, तो आपको सेंट थमस को माना जाता हैं, कीसे माना जाता हैं, तो सेंट थमस को, अप्सन तीन जो हैं, बिल्कुल सही उतर हो जाएगा, ओके चलिए, नेक्स्ट कोशन देख लेते हैं, नेक्स्ट कोशन कह रहा है, कि लार एमा पाइलेज जो है आपको एस्टार्ज के पाचन में मदद करता है उप्शन चार जो है बिल्कुल सही उतर हो जाएगा ओके चले नेक्स्ट कोशन देख लेते हैं नेक्स्ट कोशन कह रहा है कि महात्मा गांधी अंतराष्टी हिंदी भी स्वबी द्याले कहां इस्तित हैं तो आ आपको वर्धा में इस्तित हैं अप्शन चार जो है बिल्कुल सही उतर हो जाएगा ओके इस सिप्ट में इतना ही सवाल था मैं उमीद करता हूँ कि सारे सवाल आपको याद हो गया होगा दोस्तो अगर आपको सारे सवाल याद नहीं हुआ है तो आप इस वीडियो को फिर स देखिए आपके लिए एक एक सवाल इंपोर्टेंट है आपके एक्जाम में इस वीडियो से स्वाल देखने को मिलेगा ओके मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ तब तक के लिए टेक एर दोस्तो एंड बाई